नमस्कार, आप देख रहे हैं NEWSONE11 और मैं हूं शिवानी आपके साथ और हाजिर हूं आप सभी के सामने एक बार फिर बॉलीवुड तड़का में। जी हां, बॉलीवुड तड़का में आज हम बात करेंगे vicky koushal की। हालांकि vicky koushal को कौन नहीं जानता है। उरी फिल्म में जिस तरह से उन्होंने परफॉर्मेंस दी है उसके बाद तो चाहे इंडिया हो या इंडिया के बाहर उनके फैंस फॉलोइंग बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है। बात अगर करें बॉलीवुड में भारत के जाबाज जवानों पर कई फिल्में बनी हैं। किसी बॉलीवुड स्टार के लिए एक सिपाही का किरदार निभाना किसी हीरो की लाइफ जीने से कम नहीं होता। ऐसे अभिनेताओं की लिस्ट में अक्षय कुमार, सलमान खान और शाहरुख खान जैसे अभिनेता शामिल हैं। वहीं इस साल की शुरुआत में ही एक नए अभिनेता का नाम जुड़ गया है जिन्हें आर्मी जवान के रोल में काफी पसंद भी किया गया है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं एक बार फिर vicky koushal की। Film Uri the surgical strike के बाद अब vicky koushal को देश के असली हीरो यानी आर्मी जवानों के साथ समय बिताते हुए बिताने का मौका मिला। vicky koushal को अरुणाचल प्रदेश के तवांग में भारत चीन सीमा पर भारतीय सेना के साथ समय बिताने का मौका मिला और उन्होंने न सिर्फ जवानों के साथ मुलाकात की बल्कि उन्होंने सेना के लिए कुछ ऐसा काम किया कि सभी हैरान रह गए। vicky koushal ने सेना के जवानों के लिए रोटी बनाई। खास बात यह है कि ये उनके जीवन की पहली रोटी है जो उन्होंने सेना के लिए बनाई है। ये बात उन्होंने खुद अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर शेयर की है। इसके साथ ही उन्होंने अपनी पहली रोटी की तस्वीरें भी शेयर की हैं। हालांकि vicky koushal ने अपने इंस्टाग्राम पर तस्वीरें शेयर करते हुए लिखा कि अरुणाचल प्रदेश के तवांग में भारत चीन सीमा पर 14,000 फीट की ऊंचाई पर तैनात हमारी भारतीय सेना के साथ कुछ दिन बिताने का मौका पाकर काफी खुश हूं। जय जवान जय किसान। वहीं उन्होंने रोटी बनाते हुए तस्वीरों के साथ लिखा कि मैंने अपनी जिंदगी की पहली रोटी जो बनाई है वो भारतीय सेना के लिए है। आपको बता दें कि उड़ी द सर्जिकल स्ट्राइक के बाद अब विकी मेघना गुलजार की फिल्म सैम फिल्म में नजर आएंगे। ये film first field marshal Sam Manekshaw के जीवन पर आधारित होगी। ये फिल्म 2021 में फ्लोर पर नजर आएगी। हालांकि अगर हम पहले की बात करें तो एक दिन पहले vicky koushal को लेकर के एक गंभीर बात सामने आई थी जिसमें यह कहा गया था कि vicky koushal ड्रग्स लेते हुए नजर आ रहे हैं। हालांकि करण जौहर ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर एक वीडियो शेयर की थी जिसमें दीपिका पादुकोण, रणबीर कपूर, अर्जुन कपूर, मलाइका अरोड़ा के साथ कई सितारे नजर आए थे। उनमें से एक थे vicky koushal. हालांकि बात ये कही गई थी कि vicky koushal जहां बैठे हुए उनके बगल में एक सफेद रंग का कुछ देखा गया है, लेकिन इस बात को बाद में नकारा भी गया और लोगों ने ये कहा कि ये लाइट की रिफ्लेक्शन है। हम आपको बता दें कि जिस तरह से vicky koushal अपनी हर फिल्मों में अलग-अलग तरीके से नजर आते हैं, अलग-अलग किरदार से नजर आते हैं, तो कहीं ना कहीं खास करके जो लड़कियां हैं वो काफी ज्यादा उनकी फैंस बन चुकी हैं। तो देखना ये है कि vicky koushal अपने आने वाली फिल्मों में, जिस तरह से हमने आपको बताया कि वो मेघना गुलजार की दूसरी फिल्म में नजर आने वाले हैं, तो इस फिल्म में उनका क्या लुक नजर आता है और किस तरह से वो इसमें अपनी परफॉर्मेंस देते हैं। तो ऐसे ही तमाम खबरों से रूबरू होने के लिए आप हमें यूट्यूब पर Subscribe करना ना भूलें और देखते रहें NEWSONE11। नमस्कार।
NEWSONE11 के वीडियोस को देखने के लिए चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन का बटन दबाएं।